Hello friends, welcome to Exampur. तो दोस्तों मैं कुलजीत आज फिर आपका स्वागत करता हूं आपके exampur में। तो दोस्तों ये है द हिंदू एडिटोरियल डिस्कशन की क्लास। दोस्तों इसमें हम the rose the Hindu editorial में आने वाले कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स को डिस्कस करते हैं। दोस्तों आज है हमारे पास यूपी। दोस्तों कुछ आर्टिकल हैं, उसमें से एक आर्टिकल ही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बाकी हम नहीं करेंगे, ठीक है। और ये class UPSC, SSC, CDS, NDA, CAPF, air force, air, इन सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। दोस्तों ये क्लास रोज सुबह पाँच बजे होती है, ठीक है। ये क्लास आपके लिए जो बच्चे हिंदी में हैं उनके लिए खास तौर पर दी जाती है, ठीक है, ताकि इंग्लिश वाले बच्चे अगर इंग्लिश के कॉन्सेप्ट उनको हिंदी में पता चल सके। तो दोस्तों आज भी हमारे पास हमेशा की तरह बहुत सारे दिए गए हैं आर्टिकल्स, तो इसमें से हम कौन से करेंगे। देखिए ये तो ब्रेग्जिट के ऊपर है, ये भी ब्रेग्जिट के ऊपर है, कोई इतना है नहीं। देखिए ब्रेग्जिट का टोटल एक वीडियो अलग बनाना पड़ेगा कि ब्रेग्जिट के फायदे और नुकसान इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या होंगे। दोस्तों ये है कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी, मतलब कि सरकार जो डिसीजन ले रही है उसको लेकर इन्होंने आर्टिकल लिखा है। इनका नाम है एम के नारायण नारायणन, कि क्या कॉन्स्टिट्यूशनल इफेक्ट्स हैं इसके, ठीक है दोस्तों। तो बात शुरू करते हैं कुछ इस प्रकार। देखिए उन्होंने कहा है कि संवैधानिक दिवस पर सेवेंटी एनिवर्सरी मनाई गई, ज्वाइंट सिटिंग हुई, प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी ने एड्रेस किया और एक सिग्निफिकेंट महत्वपूर्ण ऑब्जर्वेशन की, जिसके अंतर्गत उन्होंने कहा कि देखिए तीनों ऑर्गन्स ऑफ स्टेट क्या होते हैं, पार्लियामेंट, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी, पर्सन जो कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट पर बैठे हैं, सिविल सोसाइटी मेंबर, सिटीजन्स, वो सब कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी को अबाइड करते हैं, मानते हैं, ठीक है। देखिए चिंता ये चल रही है, कंसर्न ये है, यहाँ पे जो बात शुरू होती है मेन, कि इंक्रीजिंगली ये आवाजें उठकर आ रही है कि देखिए डिफरेंट सेगमेंट ऑफ पीपल के द्वारा इंडिया में कि देखिए कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटीज कहीं ना कहीं कॉन्स्टिट्यूशन का वायलेशन कर रही हैं, ठीक है। ये अलग-अलग सेगमेंट में अलग-अलग प्रकार से आवाज उठकर आ रही हैं, ठीक है। अब कंसर्न होता है फ्यूचर ऑफ डेमोक्रेसी के बारे में, जो डेमोक्रेटिक ट्रेडिशन है, जो जिसको खतरा, जिसके लिए चिंताएं पूरी दुनिया भर में ही बढ़ रही हैं, केवल ये भारत का ही सिस्टम नहीं है। कुछ डेमोक्रेसीज में तो ऑलरेडी जो डेमोक्रेसीज में से कुछ तरह के डेमोक्रेटिक फ्रीडम्स कम हुई हैं, ठीक है, लोग डेमोक्रेसी से इलिबरल पॉपुलिज्म की तरफ बढ़े हैं। तो यहाँ पे वो कहते हैं कि देखिए इतना सब होने के बाद भी हम इंडिया में डेमोक्रेसी कहीं ना कहीं क्यों बची है, क्योंकि इसको प्रोटेक्ट किया गया है सेफगार्ड द्वारा। मतलब कि जो हमारे देश की डेमोक्रेसी है वो किस वजह से बची है। देखिए हमारे देश के संविधान जब बना था, कुछ लोगों ने बहुत आलोचना की थी कि बहुत लंबा संविधान है, ज्यादा देर तक टिके रहना नहीं। इसके ऊपर भी मैंने एक आर्टिकल करवाया था। तो ये कि सबसे ज्यादा टिकने वाला संविधान लंबा गया है, ठीक है दोस्तों।
तो इसमें उन्होंने कहा है कि देखिए डेमोक्रेसी के बचाने के लिए बहुत सारे सेफ गार्ड्स, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के जो लीगल माइंड्स, बहुत बड़े दिग्गज इंटेलेक्ट माइंड्स बैठे थे और उनकी जो कंपैशनेट इंडिविजुअल्स थे, उन्होंने इतना अच्छा संविधान दिया जिसकी वजह से हम सेफ गार्ड कर पाए हैं। तो यहाँ पे वो बात करते हैं आर्टिकल 370 की और उसकी बात की, वो कहते हैं देश में बहुत सारी डेवलपमेंट्स हुई, ठीक है, बहुत सारे स्टेप्स लिए गए जो कि स्टेप्स बेसिक स्ट्रक्चर और कॉन्स्टिट्यूशन के प्रिंसिपल्स को कहीं ना कहीं परेशान किए बिना, हरास किए बिना ही वो स्टेप्स लिए गए हैं, लेकिन काफी ज्यादा इंपैक्टफुल थे। वो कहता है आगे करने की ये कह रहे हैं कि ये जरूरत है कि हम डेमोक्रेसी के रूल्स को इंपैक्ट ना होने दें। यहाँ पे वो कहते हैं कि देखिए हालाँकि जो सरकार द्वारा 370 आर्टिकल हटाने के लिए तर्क दिया गया टेम कि एक टेम्पोररी प्रोविजन था, लेकिन इससे उलट ये कहते हैं कि देखिए ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल था कि ये प्रोविजन प्रोवाइड करता था एक स्पेशल पर्पस जिसके अंतर्गत एक स्पेशल ट्रीटमेंट देने की जरूरत थी, ठीक है। यहाँ पे आगे वो बात करते हैं कि जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है प्रोवाइड करता है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन साफ साफ तौर पर हमें देता है कि federal system with a unitary bias, जिसके अंतर्गत सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट बोथ अपनी अथॉरिटी स्टेट संविधान से ड्राइव करते हैं, ठीक है। जिसके अंतर्गत जब जो इन्होंने जम्मू कश्मीर का स्प्लिट किया टू यूनियन टेरिटरी में, वो इनको करना चाहिए था, ओपिनियन लेना चाहिए था सभी पॉलिटिकल लीडर से या फिर कॉमन पब्लिक से, ठीक है। हालाँकि वो लेटर को वॉयलेट ना करते हो कॉन्स्टिट्यूशन के, लेकिन स्पिरिट को तो वो कहते हैं कि वॉयलेट किया ही है, ठीक है। अगर दूसरी वो बात करते हैं सेकुलरिज्म की, वो कहते हैं सेकुलरिज्म भी दुनिया भर में काफी तनाव में चल रहा है, काफी बायस देखने को मिल रहा है, ठीक है। लेकिन इंडिया में ये सिचुएशन है कि केशवानंद भारती केस और वर्सेस स्टेट ऑफ केरला में जो 1973 का केस आया था, उसके अंतर्गत जो basic structure of the constitution की बात हुई थी, उसके अंतर्गत उन्होंने कहा था कि सेकुलरिज्म इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंतर्गत ही आता है, ठीक है। बट वो कहते हैं कि there are all portents of danger, कि यहाँ की कुछ मेरिट्स भी है, कुछ डीमेरिट्स भी है। और जैसा कि वो कहते हैं कि प्रणब मुखर्जी ने एक बार कहा है कि देखिए ए न्यूमेरिकल मेजोरिटी, जो नंबर्स में इलेक्शंस के बाद मेजोरिटी आती है वो स्टेबल गवर्नमेंट बनाने के लिए आती है, और जो लैक ऑफ पॉपुलर मेजोरिटी आती है वो फॉरबिड करती है to form a majority government से, ठीक है दोस्तों। तो कहते हैं कि एक मैसेज एसेंस है पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी का। वो कहते हैं कि जब यहाँ पे दूसरी वो बात करते हैं संविधान के मोरालिटी के ऊपर, जो महाराष्ट्र में वो कह रहे हैं ड्रामा हुआ, महाराष्ट्र के ड्रामे में वो कह रहे हैं कि पहले क्या हुआ कि बीजेपी और शिवसेना एक साथ अलायंस में आई, अलायंस में जीती, लेकिन बाद में शिवसेना किस प्रकार शिवसेना और नेशनल एनसीपी और कांग्रेस अलग हुए, ठीक है। उधर से वो कहते हैं कि देखिए अगर संवैधानिक नियमों को पालना की जाती तो शायद ये स्थिति आती ही ना जो ये बोल रहे हैं, ठीक है। वो कहते हैं कि देखिए प्राइम मिनिस्टर की स्पेशल पावर का यूज करके रातों रात बीजेपी गवर्नमेंट एस्टेब्लिश कर दी गई वहां पर, ठीक है। लेकिन बाद में क्या हुआ, बाद में कहीं ना कहीं कॉन्स्टिट्यूशनल फंक्शनलिटीज कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज हुई। अब वो कहते हैं कि देखिए सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट की वो बात करते हैं, वो कह रहे हैं कि सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक तो आ, उन CAA only makes it easier for, देखिए वो सीए की वो बात करते हैं कि जो सीए है, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट है, कि जो उन रिफ्यूजी, कुछ रिफ्यूजियों के लिए ये आसान बनाता है कानूनों को, जैसे कि अफगानिस्तान, बांग्लादेश, पाकिस्तान, लेकिन कुछ सिटीजनशिप को कैटेगरी के आधार पर जैसे कि मुस्लिम्स को अलग कर देता है, ठीक है। यहाँ पे वो कहते हैं कि प्रॉब्लम है, ये नारायण कह रहे हैं जिन्होंने ये आर्टिकल लिखा है, वो कहते हैं कि सीए वॉयलेट्स करता है इंडिया के लिबरल ट्रेडिशन को, ठीक है। और वो कहते हैं कि जो नेशनल रजिस्टर और सिटीजन और सीए का कंबाइंड इफेक्ट होगा वो काफ़ी प्रॉब्लमेटिक हो सकता है, ठीक है दोस्तों। आगे वो बात करते हैं कि देखिए एक स्टडी की ज़रूरत थी, एक डिटेल्ड स्टडी की ज़रूरत थी जिसमें many layer of democracy, existence of different religious communities spread करती थी across different regions of the country. वो कहते हैं more detailed and in depth study की जरूरत थी ग्रांटिंग सिटीजनशिप। वो कहते हैं कि ठीक है, ये माना जा सकता है कि सिटीजनशिप देना केवल केंद्र के हाथ में ही है, लेकिन वो कहीं से कहीं अनकॉन्स्टिट्यूशनल तो नहीं होना चाहिए था, क्योंकि ये कहीं ना कहीं वॉयलेट करता है आर्टिकल आठ से लेकर आर्टिकल चौदह तक, ठीक है। फिर वो बताते हैं कि देखिए जो वॉयलेंस है in various degree of intensity, कई जगह पर अलग अलग प्रकार की अलग अलग इंटेंसिटी की वॉयलेंस वॉयलेंस देखी जा रही है, वॉयलेंस कहीं बहुत ज़्यादा कहीं बहुत कम। वो कहते हैं कि ये कहीं ना कहीं टेस्टिमनी है नेशन के डिविजिव नेचर की, जो कहीं ना कहीं पीस ऑफ लेजिस्लेशन के अगेंस्ट I है, ठीक है। वो कहते हैं जो इशू ऑफ रिफ्यूजी है फ्रॉम नेबर कंट्रीज, ये दिक्कत देने वाला है। वो कहते हैं given that constitution has been guarantor of the equal treatment to the people of all religious and region, क्योंकि जो कहते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन है वो गारंटी देता है इक्वल ट्रीटमेंट की, कोई भी रिलीजन से हो आप, कोई भी रीजन से हो आप, कोई भी ज्योग्राफी से हो आप, कोई भी हिस्ट्री है आपकी। वो कहते हैं जो इशू ऑफ रिफ्यूजी है called for not only greater understanding but also more time, ये और टाइम भी चाहता है। बस दोस्तों, फिर वो आगे आकर बात करते हैं कि देखिए जो कॉन्स्टिट्यूशन है कि होम मिनिस्टर मेंशन करते हैं कि अगर कांग्रेस इस देश का धर्म के आधार पर बंटवारा ना करती तो शायद इस बिल को लाने की जरूरत ना होती। तो यहाँ पे ये राइटर कह रहे हैं कि ये कि उनका वैलिड आर्ग्यूमेंट नहीं है, ये क्वेश्चन खड़ा करता है कि what were the real reasons behind the enactment of the act, कि इस कानून को बनाने के पीछे के रियल कारण हैं क्या, ठीक है दोस्तों। To raise the matter this time seemed uncalled, ठीक है दोस्तों, मतलब यहाँ पे वो आखिर में एक क्वेश्चन पुट करते हैं कि इज इंडिया एक्टिंग रिस्पॉन्सिबली, क्या इंडिया रिस्पॉन्सिबली एक्टिंग करता है, ठीक है। At this juncture it would be worthwhile to quote Winston Churchill. वो कहते हैं कि चर्चिल को कोट करते हुए कहते हैं कि the price of greatness is responsibility, is India acting responsibly. कहीं ना कहीं चर्चिल को पॉइंट करके ये कह रहे हैं, ठीक है। अब दोस्तों यही आर्टिकल है, यहाँ पे कहीं ना कहीं उन्होंने तीन सिचुएशंस को रखा, एक तो आर्टिकल 370 को रखा, एक महाराष्ट्र की सिचुएशन रखी और एक कॉन्स्टिट्यूशनल सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट पर रखा। तो इस पर उन्होंने कहा कि किस प्रकार संवैधानिकता को चैलेंज किया गया, कहीं ना कहीं खतरा बचाने की कोशिश की, लेकिन क्योंकि हमारे संवैधानिक सभा के बुद्धिजीवियों ने एक अच्छा संविधान हमें दिया था तो हम बचा पाए हैं, ठीक है दोस्तों। तो इसी के साथ हमारी क्लास पूरी होती है। तो इसी के साथ मैं आपका exampur में आने के लिए थैंक्स करता हूँ। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों हमेशा की तरह हमारे exampur की ऐप का लिंक नीचे दिया गया है और exampur की ऐप आप प्ले स्टोर से भी जाकर डाउनलोड करते कर सकते हैं और हमारे कोर्सेज को जो सस्ती दरों में बेस्ट टीचर और बेस्ट रिजल्ट के साथ दिया जा रहा है आप दीजिए। देखिए एक तो हमारा टीचर्स बेस्ट है, ऊपर से रिजल्ट बेस्ट है, ऊपर से कंटेंट बेस्ट है, इससे अच्छा कुछ होता नहीं है और ऊपर से दरें सस्ती हैं, ठीक है दोस्तों। तो आप सब्सक्राइब कीजिए और जय नए हमारे नए कोर्सेज आए हैं सी एच एस एल और सी जी एल, उनको भी सब्सक्राइब कीजिए। Okay friends, bye bye.